Hello everyone, welcome to my channel. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ wrap dress making. Very easy steps मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अगर आप बिगनर्स हैं तो इन स्टेप्स को फॉलो कीजिएगा, वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी ये पूरी वीडियो और इस ड्रेस को आप बहुत आसानी से बना भी सकते हो। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं या मुझे आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पे इस तरह की वीडियोस बहुत सारी आती हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो ड्रेस बनाने के लिए मैंने ये इस तरह की साड़ी ली है। ये Georgette की साड़ी है, फुल ओवरऑल प्रिंट इसका इसी तरह के है। ये पूरी साड़ी इसी प्रिंट में बनी हुई है। तो सबसे पहले हम ड्रेस का ऊपर साइड का ड्राफ्टिंग कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपना मेज़रमेंट के हिसाब से पूरा कट कर रही हूँ। यहाँ पे हमारी ड्राफ्टिंग कट हो चुकी है। अब इसको हम फैब्रिक पे कट करेंगे, साड़ी के पल्लू वाली साइड से कट करेंगे। ऊपर वाले पार्ट को हम पल्लू से बनाएंगे क्योंकि पल्लू वाले पार्ट में जहाँ पे ये सर्कल बने हुए हैं उसमें छोटे-छोटे स्टोन लगे हुए हैं, तो इस वाले पार्ट को मैं ऊपर रखूँगी। अब हम फ्रंट पार्ट कट करेंगे, साड़ी को फिर से डबल फोल्ड करेंगे इस तरह से, और उसके बाद हम पैटर्न को लेंगे जो हमने बैक पार्ट को हमने इसमें से निकाल लिया था। अब इस पैटर्न पे कुछ दूसरा पैटर्न को ड्रॉ करेंगे। उसके लिए सबसे पहले अपने नेक को हम ड्रॉ करेंगे, हम कितना नेक ले रहे हैं। तो ऊपर साइड से हम वी नेक लेंगे, तो वी नेक का पॉइंट ले लेते हैं। यहाँ पे मैं सेवन इंच पे लूँगी। उसके बाद नीचे से हम फाइव इंच पे मार्क करेंगे और फाइव इंच पे मार्क करने के बाद राइट साइड में भी फाइव इंच पे मार्क करेंगे। उसी के नीचे साइड से हमें दो इंच ऊपर लेके मार्क करना है। यहाँ से हम पूरा वी नेक के जहाँ हमने नेक को मार्क किया है पूरा मिला लेंगे इसको लाइन को शोल्डर तक, और फिर इसको हम कट कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट का पैटर्न कट हो गया है। अब इस पैटर्न को हम अपनी साड़ी के ऊपर रखेंगे, साड़ी को डबल फोल्ड करने के बाद इसी से हमारे दोनों पार्ट निकलेंगे फ्रंट के। ये देखिए मेरे दोनों फ्रंट के पार्ट निकल गए हैं। अब इसका अस्तर भी कट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने अस्तर भी कट कर लिया है फ्रंट एंड बैक का। अब हम इसके ड्रेस का नीचे वाला पार्ट को कट करेंगे। बचे हुए साड़ी वाले पार्ट को मैंने इस तरह से डबल फोल्ड कर लिया है साड़ी को।
तो ऊपर कॉर्नर वाले साइड से हम इसका वेस्ट मेजरमेंट करेंगे पहले। तो मैंने यहाँ पे ट्वेंटी इंच पे अपनी वेस्ट ली है। वन इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है जो हमारी स्टिचिंग पे जाएगा। और उसके बाद इसकी लेंथ ले लेंगे।
लेंथ लेने के बाद हम टॉप पे अपना इंच टेप रखेंगे, यहाँ से इसको सर्कल करते हुए जाएंगे। एक साइड में थोड़ा सा कम होता है इसका लेंथ साड़ी की और एक साइड में बड़ी होती है, तो कम वाली लेंथ है उसको हम फ्रंट साइड से लेंगे। अब ये पूरा कट हो चुका है मेरा नीचे का पार्ट। अब हम इसकी स्लीव्स कट करेंगे जितने भी बचा हुए पार्ट में से। इस तरह से जो भी बचा हुआ पार्ट है मैं उससे बना रही हूँ। इस तरह से रखेंगे इसको और इसका आर्म होल यहाँ पे मैं ड्रॉ कर लूँगी। होल मैं यहाँ पे सेवन इंच लूँगी और सेवन इंच के बाद जितना फ्लेयर मेरे पास आता है मैं उतना पूरा कट कर लूँगी। दोनों स्लिप्स को इसी तरह से कट करना है। ये मेरे पास दोनों इसकी स्लीव्स कट हो गई हैं। अब हम चलते हैं इसकी स्टिचिंग की तरफ। मैंने यहाँ पे डोरी पहले से बना के रखी है फिफ्टीन इंच की और एक एक फोर्टीन इंच की डोरी रख बनाई है और एक सिक्सटीन इंच की भी बनाई है। एक छोटी और एक बड़ी, दो इंच का फ़र्क है इसमें। अब हम इस फ्रंट वाले पार्ट को फ्रंट वाले अस्तर पे जॉइंट करेंगे। उससे पहले हम यहाँ पे इस पे डोरी लगाएंगे। जो इसका कॉर्नर वाला साइड है वहाँ पे डोरी लगा रहे हैं। पहले मैं इसको बड़ी वाली डोरी को लगाऊंगी। इस तरह से हम अस्तर और इसके बीच में रखेंगे डोरी को। उसके बाद हम इसमें सिलाई लगा लेंगे। दो से तीन बार हमें यहाँ पे पक्का कर लेना है स्टिच करके, ताकि जब भी हम डोरी को रैप करें तो खुले ना, इस तरह से। उसके बाद हम इसकी नेक के साइड पे स्टिच करते हुए जाएंगे। इस साइड से पूरे में स्टिच कर लेंगे। उसके बाद इसको फोल्ड करेंगे एंड अस्तर वाली साइड पे टॉप स्टिच करेंगे। फिर अस्तर को फोल्ड करेंगे अंदर की साइड से, फिर ऊपर साइड से एक और टॉप स्टिच लगाएंगे इस पर। तो इस तरह से अस्तर सेट हो जाएगा हमारा। ऐसे ही हमें दूसरे वाले पार्ट पे भी करना है और उसके बाद इसके चारों कॉर्नर्स पे सिलाई लगा लेनी है ऊपर साइड से। अब यहाँ पे मेरे दोनों पार्ट बन चुके हैं फ्रंट के। नीचे साइड, अब हम नीचे साइड से फाइव इंच पे मार्क करेंगे और नीचे साइड से भी एक मार्क करेंगे और दोनों साइड पे हाफ हाफ इंच का एक मार्क करेंगे। और वहाँ पे जो हमने स्टिच किया हुआ है उतने हिस्से को स्टिच का खोलेंगे हम। उसके बाद स्टिच किया हुआ जो धागा है उसको थोड़ा सा खींचेंगे, जिससे यहाँ पे थोड़े से गैदर्स बन जाएंगे और ये हमारा एक प्लेट बन जाएगा। यहाँ पे ऐसे ही हमें दूसरे वाले पार्ट में भी करना है। अब इसके राइट साइड पे इस तरह से मार्क करेंगे, जहाँ से हमारा जो ये डोरी है वो बाहर निकलेगी। इस तरह से इतने में हमको सिलाई नहीं करनी है। अब ये बैक का पार्ट है, इस पे भी हम अस्तर को अटैच कर लेंगे। अस्तर को अटैच करने के बाद फाइव इंच पे यहाँ मार्क करेंगे और फाइव इंच यहाँ से मार्क करेंगे। यहाँ पे हम प्लेट लगाएंगे इसकी बैक साइड में। यहाँ पे इसकी प्लेट्स भी लग चुकी हैं। अब इसके हम शोल्डर्स को ज्वाइन करेंगे तो फ्रंट वाले पार्ट को रखेंगे इसके ऊपर दोनों साइड्स को। उसके बाद हम इसको पूरा शोल्डर जॉइंट कर लेंगे। अब इसके दोनों शोल्डर्स जॉइंट हो चुके हैं। अब इसके हम फिटिंग पे मार्क करेंगे। फिटिंग के लिए यहाँ पे सेवन इंच पे मैं नेक ले रही हूँ तो यहाँ पे मार्क कर लेते हैं। और उसके बाद बस का साइज़ ले लेते हैं नाइनटीन इंच एंड वेस्ट का साइज़ लेते हैं सिक्सटीन इंच। यहाँ पे पूरा हम मार्क कर लेंगे अपना फिटिंग का मार्क और उतने में हम पूरी इसको स्टिच कर लेंगे। और इतना हिस्सा जहाँ से हमारा डोरी बाहर आएगी। तो अब हम जो हमारा नीचे वाला पार्ट के साइड्स पे हम सिलाई कर लेंगे अंदर की तरफ़ फोल्ड करके आधा इंच। मैंने इसमें फोल्ड कर लिया आधा इंच अंदर की तरफ़ फोल्ड करके सिलाई लगा दी है। अब हम लेंगे इसका ऊपर का पार्ट जो हमने रेडी कर रखा है और इसके वेस्ट पे हम रखेंगे पूरा। उसके बाद इसमें हम पूरी सिलाई लगा लेंगे। और, और नीचे साइड से भी आधा इंच जितना फोल्ड करके आप स्टिच कर सकते हो या आप इसमें पीको करवा सकते हो। तो मैं यहाँ अपने मैंने यहाँ पे आधा इंच अंदर की तरफ़ करके फोल्ड किया है और ये हमारा रैप ड्रेस बन के रेडी हो गया। आई होप आज की वीडियो अगर आपको पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक या सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मिलते हैं आपको एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए बाय।